नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका PathFinder Studypoint में। आप लोग के मन में बहुत सारी जिज्ञासाएं हैं। ग्राम विकास अधिकारी की जो परीक्षा संपन्न हुई है उसकी कट ऑफ आप लोग जानना चाहते हैं, या ये भी जानना चाहते हैं कि कितने तक आप सेफ हैं, क्योंकि आप लोग के जो कमेंट आ रहे हैं सबसे ज़्यादा उसी को जानने के लिए आ रहे हैं। तो मैंने आज जो है चारों पालियों के प्रश्न पत्रों को डाउनलोड किया और उनकी आंसर की से एक सरसरी निगाह से उसको मैच किया। तो कुछ चीज़ों, कुछ निष्कर्ष पे मैं निकला हूँ जो मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। कट ऑफ भी बताऊँगा। सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो जो हिंदी के क्वेश्चंस थे, जैसा कि हम लोगों ने अनुमान लगाया था कि बहुत ज़्यादा कठिन आएंगे, जैसा कि वन रक्षक परीक्षा में आए थे, लेकिन ये अच्छा रहा कि जो है वन रक्षक जैसा पेपर नहीं आया और वन रक्षक परीक्षा से जो है हिंदी का स्तर कम था, यानी हिंदी को हम जो है आसान प्रश्न पत्र की श्रेणी में रख सकते हैं जिन्होंने लगातार तैयारी की थी, तो इ-, हिंदी जो है इजी की कैटेगरी में जो है हम रख सकते हैं। साथ ही अगर हम जो है जीके की बात करें तो जीके के कुछ क्वेश्चन बहुत ही बेसिक थे जो सभी को पता है। करीब 20-22 क्वेश्चन ऐसे थे जिनमें ज़्यादा जो है सोचने विचारने की आवश्यकता नहीं थी, आप उसको आराम से हल कर सकते हैं अगर आपने रेगुलर तैयारी की है, अच्छे से पढ़ाई की थी। कुछ क्वेश्चनों में जो है कंफ्यूजन की स्थिति थी और कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो शायद आपने ना पढ़े हों क्योंकि वो थोड़े से हट के थे, क्योंकि UPSSSC के सभी एग्ज़ाम्स में खासकर जीके के क्वेश्चंस में ये देखा गया है कि उनका प्रयास रहता है कि कुछ ऐसे क्वेश्चंस डाले जाएं जो किसी बुक में आसानी से ना मिलें और उसको हम लोग जो है अजीबोगरीब या अनोखे क्वेश्चंस कह सकते हैं। तो इसलिए जीके का क्वेश्चन पेपर अगर टफ नहीं कहेंगे तो मॉडरेट पेपर था, मतलब इजी और टफ का जो है एक जो है सम्मिश्रण था। इसी के साथ अगर जो है रीजनिंग की बात करें जो सबसे ज़्यादा आप लोग के लिए भारी रहा, क्योंकि रीजनिंग में सबसे बड़ी दिक्कत थी कि रीजनिंग को लेंदी बहुत कर दिया गया था और जो टाइम लिमिट आपके सामने थी उसमें उसको पूरी तरह से सॉल्व करके किसी निष्कर्ष पर प-, पहुंचना बहुत ही कठिन था। तो ऐसी स्थिति में रीजनिंग को स-, 50 क्वेश्चन को पूरा हल करना वास्तव में किसी के बस की बात नहीं थी। अगर कोई बैंक पीओ या एसएससी का जो है बहुत ही अच्छा अभ्यर्थी हो, जिसको बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस हो और टाइम बाउंड मैनर में उसको जो है सॉल्व करने की आदत हो, तो हो सकता है उसने 40 से 45 क्वेश्चन किए हों। बाकी मैं ये मान के चलता हूँ कि 20-25 क्वेश्चन से ज़्यादा जो है आप लोग अटैम्प्ट, अ, हल नहीं कर पाए हैं और अटैम्प्ट आपने जो भी किए हों, अगर अनुमान लगाया हो वो अलग चीज़ है। तो रीजनिंग को हम टफ पेपर्स की कैटेगरी में रख सकते हैं। तो किसी भी परीक्षा की कट ऑफ को निकालने के लिए कुछ जो है फैक्टर्स होते हैं। सबसे पहली बात यह है कि 14 लाख लगभग जो है कुल अभ्यर्थी थे, जिनमें से जो पेपर में निकला हुआ है न्यूज़ की 33 परसेंट विद्यार्थियों ने उसमें से परीक्षा छोड़ दी है। और हम ये मान के चलते हैं कि करीब एक से डेढ़ लाख ऐसे भी बच्चे हैं जिन्होंने फॉर्म भर दिया है, लेकिन उनके पास वैलिड ट्रिपल सी का जो है सर्टिफिकेट नहीं था, या तो उस डेट का नहीं था या उनके पास था ही नहीं। तो ऐसे भी बच्चे जो है वो इस पद की योग्यता को पूरा तो नहीं करते, लेकिन हाँ वो चूँकि उन्होंने पेपर दिया है और पेपर के पहले इस तरह का कोई जो है कैटेगराइजेशन नहीं होता है कि कौन एलिजिबल है या कौन एलिजिबल नहीं है, तो वो इस मेरिट में, इस कट ऑफ में वो उनकी गिनती ज़रूर होगी। दूसरा बड़ा फैक्टर ये है जो सबसे बड़ा है, दूसरा अगर हम उसको कहते हैं, लेकिन वो पहला फैक्टर है कि 50 परसेंट की जो है निगेटिव मार्किंग, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी ने ही ये चलन शुरू किया है कि उसने अपने एग्ज़ाम्स में 50 परसेंट की निगेटिव मार्किंग रखी है। बाकी किसी भी स्टेट पीएससी में, यूपीएससी में या अदर स्टेट के किसी एग्ज़ाम में 50 परसेंट की निगेटिव मार्किंग मैंने तो नहीं सुनी है, कहीं पर हो भी सकती है, लेकिन ये एक जो है बहुत बड़ा फैक्टर है जो इस कट ऑफ को डिसाइड करेगा और कट ऑफ को न्यूनतम लेवल पर ले जाएगा। तो मैंने जिन लोगों ने हमारे चैनल के माध्यम से टेस्ट सीरीज ली थी, ऐसे करीब 800 बच्चों की प्रतिक्रिया जो है हम लोगों ने व्हाट्सएप के माध्यम से उनको इंडिविजुअली मैसेज करके प्राप्त की है। बाकी करीब चार पाँच सौ लोगों ने, आप लोगों ने कमेंट किया था पहले दिन और दूसरे दिन के वीडियोस पर, तो उनकी जो है, जो उन्होंने अपने नंबर बताए हैं, जो अपना स्कोर बताया है, अपनी कैटेगरी बताई है, तो उन सबको लेके जो है मैंने एक कट ऑफ जो है के लिए एक बेसिक डाटा जो है जुटाया और कट ऑफ का अनुमान लगाया है। उससे पहले मैं बता दूं कि जो लोग भी चैनल से जुड़े हुए हैं उन्होंने हिंदी और जीके इस पेपर में बहुत अच्छा किया है इस वीडियो के एग्ज़ाम में। और हिंदी के बारे में तो आप लोग का ये कहना है, मेरा नहीं कहना है, कि 100% हिंदी जो है इस चैनल पर जितना मैंने सुपर सीरीज के माध्यम से और इंडिविजुअल वीडियोस के माध्यम से बताया था उसी के अंदर आया है। उसके अलावा जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज ज्वाइन की थी उन्होंने भी अपना फीडबैक दिया। करीब जो है टोटल जितने लोगों ने भी ज्वाइन की थी उसमें से 500 लोगों ने जो है रिएक्ट किया, उन्होंने रिप्लाई किया, मैसेज सभी को किया गया था। तो उन्होंने बताया कि ओवरऑल पैंसठ परसेंट तक जो है कंटेंट हमारी टेस्ट सीरीज़ से आया। ये भी हम लोग के लिए एक बड़ी सफलता थी कि हम लोगों ने पहली बार जो है इतने बड़े एग्ज़ाम की एक टेस्ट सीरीज को सफलतापूर्वक कंडक्ट कराया। और जैसा कि मैं पहले भी हमेशा कहता रहा हूँ कि हमारी टेस्ट सीरीज की क्वालिटी ही जो है उसकी पहचान है। तो क्वालिटी और कंटेंट के दम पर जो है हम लोगों ने लगभग पैंसठ परसेंट जो है मटेरियल ऐसा था, उसमें व्याख्या हो चाहे सीधे सीधे प्रश्न हो, जिसने सीधे सीधे एग्ज़ाम में जो है टारगेट किया क्वेश्चंस को, और विशेषकर वो लोग जो है सफलतापूर्वक जो है अटैम्प्ट कर सके क्वेश्चंस को। बाकी जो चैनल के व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, मैंने कोई भेदभाव नहीं किया था कभी भी। रेगुलर मैंने दो महीने तक लगातार केवल इसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कराई, चाहे वो करंट अफेयर्स हो, हिंदी हो, जीके हो। रीजनिंग को छोड़कर मैंने सभी कुछ जो है लगातार प्रिपरेशन कराता रहा। जीके की मैंने सुपर सीरीज बनाई और आप लोगों ने भी जो फीडबैक दिया है उसके अनुसार जो है हिंदी और जीके से काफ़ी हद तक जो है क्वेश्चंस जो है चैनल पे पढ़ाए हुए कंटेंट से ही आए थे। तो अब मैं सीधे बात करता हूँ कट ऑफ की। मेरी करीब 15-20 विद्यार्थी जो मेरे चैनल के सब्सक्राइबर भी हैं और मुझसे फ़ोन पर जुड़े रहते हैं, बातचीत होती रहती है उनसे, तो उनसे भी जो है बात हुई, क्योंकि बात करने से ज़्यादा जो है सही फीडबैक मिलता है। उस बातचीत के आधार पर मैं ये कह सकता हूँ कि हिंदी का पेपर इजी था, इसलिए 35 से 40 क्वेश्चन जो है, अधिकतम 40 और 35 क्वेश्चन जो लोग भी अच्छे से तैयारी कर रहे थे। मैं आ, अच्छे से तैयारी करने का मतलब है जो लोग मेहनत से पढ़ रहे थे और लगातार तैयारी कर रहे थे, उन्होंने हिंदी के इजी पेपर में भी 35 से 40 क्वेश्चन जो है सही निकाले, निगेटिव मार्किंग के बावजूद भी। जीके की अगर हम बात करें तो 30 से 35 क्वेश्चन, लेकिन कुछ लोगों ने ये भी बताया कि उन्होंने 25 से 30 क्वेश्चन के बीच में जो है करेक्ट जो है क्वेश्चंस किए हैं। रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग में सबसे ज़्यादा लो रहा जो है सभी का एवरेज, किसी ने 20 से 25 बताया है सही क्वेश्चंस की संख्या। कुछ ही लोग ऐसे जो थे जिन्होंने 25 से 30 के बीच में सही क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं। बाकी क्वेश्चन या जो है ज़्यादातर उनको छोड़ने पर गए, क्योंकि इतना समय ही नहीं मिला जो है कि और क्वेश्चंस को जो है सॉल्व किया जा सके। तो ये एक एवरेज जो है अटैम्प्ट और सही क्वेश्चंस की प्रवृत्ति थी, जिसके आधार पे मैं ये कह सकता हूँ कि जनरल कैटेगरी की अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी में 90 प्लस एक सेफ स्कोर है, सेफेस्ट स्कोर, और ये जो है अगर पूरी रेंज करेगी तो 90 न्यूनतम और पंचानवे अधिकतम। ये प्रश्नों की बात हो रही, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, ये कोई मार्क्स नहीं है, मार्क्स आप इससे निकाल सकते हैं। तो 90 से पंचानवे क्वेश्चन के बीच में जिसके हैं वो जनरल में अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। ये मेरा अनुमान है, हो सकता है आप इससे असहमत हों, लेकिन मैंने बहुत सारे एग्ज़ाम्स का एक्सपीरियंस है ज़िंदगी में, बहुत सारी कट ऑफ देखी हैं। तो 90 से पंचानवे क्वेश्चन, क्योंकि 50% की मार्किंग माइनस मार्किंग थी और रीजनिंग जो है हद से ज़्यादा जो है टफ और लेंदी होने के कारण जो है 90 से पंचानवे के बीच में अगर आपका स्कोर है, यानी 90 प्लस भी है जनरल कैंडिडेट का, तो वो सेफ मान के जो है अपने आप को चल सकते हैं। अब वहीं पर अगर हम ओबीसी के कैंडिडेट की बात करें तो ओबीसी में जो है पचासी प्लस जो है सेफ जोन की शुरुआत होती है। हालांकि मेरिट और नीचे भी गिर सकती है, क्योंकि देखिए कुछ जो खबरें आ रही हैं, आप सभी लोग भली भांति उससे परिचित हैं। आपके व्हाट्सएप तक पे जो है आपको जो है पेपर की फ़ोटो प्राप्त हुई, पीडीएफ प्राप्त हुई, कई सारे यूट्यूब चैनलों ने उसको दिखाया, जबकि ऑफिशियल जो है आंसर की भी नहीं आई, ना ऑफिशियली पेपर को अपलोड किया। उससे एक दिन पहले ही जो है पेपर जो है विभिन्न माध्यमों से प्रसारित होने लगा। तो पेपर में धांधली हुई है, लीक आउट हुआ है, ऐसी संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता है। बहुत सारे लोगों के मैंने तर्क भी सुने कि कुछ लोग कॉपी लेके भाग गए होंगे, कुछ लोगों ने किसी तरह से जो है दो चार पन्ने फाड़ लिए होंगे, उन्होंने उसकी फ़ोटो खींच ली। लेकिन हर अगर ये एक पाली में ऐसा हुआ होता, क्योंकि मैंने तो चारों पाली के जो है पेपर इस तरह से देखे जो व्हाट्सएप पे जो है इधर से उधर सर्कुलेट हो रहे थे, किसी किसी में दस दस बीस बीस पन्ने तक का जो है पूरा पेपर जो है सर्कुलेट किया गया है। तो धांधली से बिल्कुल भी इनकार नहीं किया जा सकता है। आज कुछ अखबारों में भी इसके बारे में निकला था, कुछ लोगों ने शिकायतें भी दर्ज कराई हैं। तो अगर इसमें कोई रियलिटी है, अगर इसकी अच्छे से जांच होती है तो एग्ज़ाम कैंसिल भी हो सकता है। और अगर वास्तव में जो है कुछ गड़बड़ हुई है, कोई किसी न किसी जगह पे कोई फॉल्ट हुई है, तो ये पेपर कैंसिल हो जाना ही जो है एक आम छात्र के हित में है, ऐसा मेरा मानना है। मैं आपके समर्थन में भी हूँ इस बात को लेके। तो ऐसी स्थितियों में ये जो मेरा कट ऑफ है ये सारा अनुमान बेकार हो जाएगा अगर पेपर लीक हुआ है वास्तव में। ये वो स्थिति है जब पूरी जो है ईमानदारी और शुचिता से परीक्षा संपन्न कराई गई हो। तो पचासी से लेके नब्बे के बीच में जो है ओबीसी की कट ऑफ जाएगी, नब्बे से अधिक बिल्कुल नहीं जाएगी। और पचासी प्लस एक सेफ जोन है, एक दो नंबर प्लस माइनस इसमें हो सकता है। फिर अगर हम इसी एससी की बात करें, एससी कैटेगरी की, तो सिमिलरली आप पाँच नंबर इसमें कम कर सकते हैं जो हमेशा कट ऑफ में देखने को मिलता है, यानी अस्सी से पचासी के बीच में जो है एससी कैटेगरी के जो है नंबर्स रहेंगे। और एसटी की बात करें तो एससी का एसटी का पचहत्तर से अस्सी के बीच में कट ऑफ रहेगा। तो ये जो है मेरा जो प्रिडिक्शन है, जो आप लोगों ने बताया है उस पर जो है निर्भर है, क्योंकि मैंने ना एग्ज़ाम दिया है। हाँ, पेपर ज़रूर देखा है और पेपर के स्तर से, क्योंकि पीसीएस के पेपरों का अनुभव है, तो पीसीएस में भी डेढ़ सौ नंबर के डेढ़ सौ क्वेश्चंस होते हैं और वन थर्ड की माइनस मार्किंग में पचासी नब्बे नंबर जो है जनरल की मेरिट चली जाती है, कभी-कभी पंचानवे चली जाती है। और यहाँ पर तो हाफ की माइनस मार्किंग है, तो जो है सिनेरियो अलग है इसका। अब अगर गर्ल्स की हम बात करें, महिलाओं की, तो गर्ल्स की जो मेरिट अस्सी से पचासी के बीच में रह सकती है। अस्सी प्लस जो है बिल्कुल सेफ जोन है, सुरक्षित है और ये अधिकतम पचासी तक जा सकती है। तो दोस्तों कट ऑफ जो है कोई भविष्यवाणी नहीं होती है, इसके कई सारे जो है सांख्यिकी के आधार होते हैं जिसमें कई चीज़ों को शामिल किया जाता है, लेकिन एक अनुभव के आधार पर और जो ट्रेंड चला आ रहा है उसके आधार पर जो है ये कट ऑफ मैंने आपको बताई। तो जनरल में जो भी लोग 90 प्लस हैं वो अपने आप को सुरक्षित समझें, ओबीसी में पचासी प्लस वाले, एससी में 80 और एसटी में 75 प्लस वाले जो है आप जो है अपने आप को सुरक्षित जो है महसूस कर सकते हैं। जहाँ तक रिजल्ट्स की बात है, आप लोग ये भी पूछते हैं सर रिजल्ट कब आएगा, तो अब ये सोचिए दो महीने पहले युवा कल्याण अधिकारी हुआ था, उसका आंसर की के आने के बाद में आज तक उसकी कोई खबर नहीं आ रही है। इसी तरह से वन रक्षक की परीक्षा हुई, वन रक्षक की आंसर की भी आ गई, लेकिन उसके बारे में कोई जो है आज तक खबर नहीं आ रही है कि उसका कब जो है रिजल्ट आएगा, कब उसकी कट ऑफ जारी होगी। तो इस एग्ज़ाम के बारे में भी कुछ कहना जो है बिल्कुल ही हास्यास्पद है कि अगर मैं आपको ये भरोसा दिला दूं कि हाँ एक महीने में जो है इसका रिजल्ट आ जाएगा। तो मेरा सभी अपने स्टूडेंट से, सभी अपने व्यूअर्स से एक ही अनुरोध भी है, सलाह भी है कि चलिए जो भी पेपर हुआ, जैसा भी हुआ, इसको अगर आप जो है इस रेंज में आ रहे हैं तो अपने आप को क्वालिफाई के आसपास समझकर आप खुश भी हो सकते हैं, लेकिन तुरंत ही अपने अगले लक्ष्य पर लग जाइए। आपके सामने जो है हाई कोर्ट एआरओ का है, अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो आप फॉर्म भर दीजिए। अगर आपने ट्रिपल सी है न्यूनतम, बाकी जो है उसमें डिप्लोमा भी चलेगा, तो हाई कोर्ट एआरओ की तैयारी पर ध्यान दीजिए। मंडी परिषद में आपने अगर फॉर्म डाला है मंडी परिषद की, उसमें तो दो पोस्टें ऐसी थी, मैंने बताया था आपको जो है कि दो पोस्टें केवल स्नातक की हैं, तो आप उसका जो है फॉर्म अप्लाई करके जो है उसकी तैयारी शुरू करिए। UPSSSC से ये निकला था, जो लोग नहीं जानते हैं वो UPSSSC की साइट पर आप जाकर जो है आ, इसको अभी भी भर सकते हैं। अभी फॉर्म भरने की प्रक्रिया चल रही है। और इसके अलावा कुछ लोग शिक्षक भर्ती परीक्षा में व्यस्त होंगे, तो जिनका टीटी निकल निकल गया होगा तो वो लोग शिक्षक भर्ती की अपनी तैयारी को जारी रखें, क्योंकि उत्तर प्रदेश में अब जो परीक्षाएं हो रही हैं बहुत ही अनिश्चितता भरा माहौल है, निराशा भरा माहौल मैं कह सकता हूं। कोई भी परीक्षा शुरू तो होती है लेकिन वो अपने अंजाम तक नहीं पहुंच पाती, या तो रास्ते में ही दम तोड़ देती है या वो ऐसे मोड़ पे जाके वो अटक जाती है, किसी न किसी विवाद में घिर जाती है कि आप लोग को निराश होना पड़ता है। बार बार आप लोग मेहनत करते हैं, मेहनत से एग्ज़ाम देने जाते हैं, पैसे भी खर्च करते हैं, उसके बावजूद जो है निराशा हाथ लगती है, क्योंकि प्रशासन और तंत्र जो है चीज़ों को अच्छे से मैनेज नहीं कर पा रहा है। इस चीज़ को मुझे कहने में कोई भी जो है गुरेज नहीं है। तो दोस्तों मेरी यही सलाह है कि आप जो है तुरंत अगली परीक्षा जो भी आपने टारगेट बनाया हो उसकी तैयारी में लग जाइए। कट ऑफ क्या रहेगी क्या नहीं रहेगी, इन अनुमानों के चक्कर में ज़्यादा मत पड़िए। ये ज़रूर कहूँगा कि आप चारों सेट को डाउनलोड कर लीजिए और चारों सेट के क्वेश्चंस को एक बार थॉरली जो है पढ़ लीजिए, तैयार कर लीजिए, क्वेश्चंस अच्छे हैं। और एक बात और, जिन हाँ कुछ लोगों ने मुझसे कहा था कि जो है गलत प्रश्नों के बारे में, तो देखिए मैं बहुत ही बारीकी से क्वेश्चंस को नहीं पढ़ पाया हूँ क्योंकि मेरी कुछ तबीयत भी नहीं सही थी, इसलिए आपको जिस प्रश्न में शंका हो, जहाँ पर भी आपको शंका लगती हो कि ये प्रश्न का उत्तर आयोग ने गलत दिया है, आप सेट का नंबर लिखकर या सीधे-सीधे शिफ्ट का नंबर लिखकर आप जो है क्वेश्चन के बारे में थोड़ा सा डिटेल लिख दीजिए कमेंट में, मैं उसको वेरीफाई करके चेक करके आपको बता दूंगा एक वीडियो में कि उस पर ऑब्जेक्शन किया जा सकता है या नहीं। तो आपको जिन भी क्वेश्चंस में ऑब्जेक्शन समझ में आता है उसको जो है तुरंत आप जो है उसको तुरंत आप पहले अपने स्तर से वेरीफाई करिए, आपके पास जो अध्ययन सामग्री है उससे मिलाइए, और आपको अगर उसका जो है सटीक उत्तर नहीं मिलता है, यानी आपकी जिज्ञासा शांत नहीं होती है, तो कमेंट करिए। कमेंट में शिफ्ट का जिक्र जरूर कर दीजिए कि किस शिफ्ट का एग्ज़ाम था और किस डेट का एग्ज़ाम था, और क्वेश्चन नंबर ना लिख के क्वेश्चन के बारे में लिख दीजिए, मतलब एक लाइन में क्वेश्चन लिख दीजिए जिससे मुझे ढूंढने में आसानी रहे। तो दोस्तों आप लोग के कमेंट का इंतज़ार रहेगा। जो लोग भी मेरी कट ऑफ के अनुमान से सहमत हैं वो ज़रूर बताएंगे। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।